तेवारोनी सीजन मा हवे अम्दवाद मा शाक बाजी अने फड़ोना भाव मा वधारो थे हो छे जेने लईने ग्रुएणियोंनों बजेट कुरवायो छे दुकान दारोनों मानबू छे के कम औसमी वर्साद अने महत्तम तापमान मा वधाराने कारणे तामेटा डुंगडी अने बटाकाना भाव मा वधारो थे हो छे एटलूज नई शाक बाजेने फड़ोना उतपादन मा पन गटाडो थे हो छे करे बजार मा सप्लाई पन ओची छे जोके दुकान दारों अन्य राजे माती शाक बाजी मंगावत हो बने कारणे वधू किम्मते वेचान करवा मजबूर बने आचे जेनले वेचान मा पन गटाडो थे हो आ साथेज दुकान दारों ए दावो करे हो के हाल मा लोको रोज बरोजनी जरुरियात प्रमानेज शाक बाजी नी खरेदी करी रहाँ छे जो के बजार मा नवास टोक नी आवक थाया बाद उपन शाक बाजी ना भाव मा खटाडा नी आशा अव्यक्ति करी छे प्रमाटर भी नाशिक से आ रहा है और बरसाद से माल बिग गया है आदा माल डेमेज हो गया है काने कुबडे इसके लिए दाम बढ़ गया है जैसे कभी डेगन का सीजन है उसमें थोड़ा भाव कम है डेगन 800 रुपे किलो हो गया है और दुसरे जो फले हो तो काफी महंगे जैसे इंपोर्टे फ्रूट आते हो काफी महंगे और इस तरह की फ्रूट महंगे होने के कारण दंदे भी गिरागी भी कम है बाव बहुत ज़्यादा है और अभी पोसाव ऐसा है नहीं क्योंकि हर एक चीज डबल बाव हो गया था अल्मोस्त बोलतो रहें बाव कम होगा लेकिन लगता तो नहीं है मेंगा के वज़र लेना तो पढ़ता ही है मेंगा तो है सब तींवे 155 जड़ हो गया है 30 कासरा हो गया है 40 खरी वह ओ गया है फिर भी खाना तो है तो लेना तो पढ़ता है